Hello Fens, आज हम लोग बात करेंगे waterproofing, कैसा करते हैं हमारे bathroom बगारा में, wet areas में चलिए हम लोग शुरू करते हैं, पहला जो है हमारा surface preparation होता है Surface preparation हम लोग इसलिए करते हैं ताके जो भी हमारा floor surface है जो जिस पे हमारा loose concrete है या जो भी small small holes है स्लैब में जो फिनिशिंग प्रॉपर नहीं होने की वज़े से होता है पहले हम लोग क्या करते हैं उसकी चिपिंग कर लेते हैं चिपिंग करके उसका जो भी हमारा लूस सर्फेस है उसको चिप करके निकाल देंगे डस्ट पार्टिकल्स को सब क्लीन करेंगे या हैमर से चिपिंग कर सकते हैं हम लोग या फिर हिल्टी वगारा से भी चिपिंग कर सकते हैं चिपिंग का एक और है जहां पर गएर हमारे कोई क्रैक्स है क्रैक्स याने 0.5 mm से ज्यादा है तो उसको हम लोग क्या करेंगे यह आतने संटी से ज्यादा एधा आ है तो उसको हम लोग रिपेर करेंगे वाटर पूर्फिंग स्टाр्ट करने से पहले कोई भी चीज हो जाएअ ग्रीज हो या ओईल हो डस्ट हो कोई भी चीज Springs Also कोई भी चीज ऐफ तो उसको हम लोग प्रॉपर ली ग्राउट करेंगे या अगर ग्राउंड फ्लोर पे है तो उसको नॉर्मल हम लोग चैंफर बनाके पाइप के रॉन फिलेट बनाके उसको हम लोग नॉर्मल ऐसे ही रख सकते हैं या अगर कोई फस्ट फ्लोर वगारा पे तो उसकी ग्राउट के लिए हम लोग चैंफर प्रोवाइट करते हैं या उसको एंगल फिलेट भी बोलते हैं वो 50 mm by 50 mm या पांच सेंटी वई पांच सेंटी का हम लोग कह सकते हैं आपको वीडियो में भी दिख रहा होगा चैंफर जो प्रिपेर कर रहे हैं और उसके बात हम लोग करेंगे अगर कोई रूफ अगरा पर हो रही है वाटर्पूफिंग तो उसको वाल के साथ हम लोग गुरूफ बनाते हैं एक उसका टर्मिनेशन लेवल होता है जो भी हम लोग का है फ्लोर से 40-50 रेंटी पर जहां भी टर्मिनेट होगा वहां पर गुरूफ बनता है ताकि वाटर्पूफ अब प्राइमर इससे अच्छी बांडिंग हो जैसा आप देख सकते हैं यह वीडियो में लोग सीमिट मोटर का पेस्ट बनाकर पूरा फ्लोर में दालेंगे जैके अब फ्लोर भी देख सकते हैं यहां पर साफ नहीं है तो यह सब को क्लीन करने के लिए अम लोग एक मोटर क पेस्ट बनेंगे बैट फिर हम लोग मोटर को अच्छे से ड्राई होने देंगे 24 अवर्स तक जैसा मोटर ड्राई होगे आप देख सकते हैं यहां पर इमोटर ड्राई होने के बाद कंप्लीट अभी हम लोग वाटरपूफिंग में प्राइमर स्टार्ट करेंगे जैसा यूज करते हैं अभी हम लोग यहां पर ब्रॉश यूज कर रहे हैं कि मैं इसको बीट रहे प्राइमर के वीडियो को थोड़ा फास्ट पारवड करेता हूं प्राइमर के पोश्यन को कि ताकि वीडियो हम लोग का ज्यादे लंबा ना हो प्राइमर को हम लोग अच्छे से यूनिफॉर्म वे में अपलाई करना चाहिए ताकि अच्छा सा उसका एक ठीक कोट आ जाए फ्लोर पे उसके बाद हम लोग उसको 24 hours के लिए dry करने के लिए छोड़ देंगे और next day जब आएंगे हम लोग उसको proper dry है या नहीं check करेंगे तो proper dry होगा तो उसके उपर कुछ dust वगार आओ तो उसको हम लोग clean करेंगे फिर हम लोग membrane start करेंगे तो जैसा आप आप लोग देख सकते हैं हम लोग gas torch की मदद से हमारे bond हो और joints जहां है हमारे joints जहां दिखा रहे हैं वहाँ पर हम लोग membrane को अच्छे से melted zone नहीं ज्यादा melt नहीं होना चाहिए तोड़ा जहां melt होता है वहाँ पर travel से हम लोग उसको अच्छे से आगे पीछे जितना भी joint है उसको अच्छे से fix करेंगे प्रेस करके और एक बात है जो site के laps है हमारे site के laps याने sheet को जो हम लोग side by side रखेंगे उसकी lapping हम को चाहिए at least 100 mm याने 10 centi होने चाहिए और end lap जो है जो sheet जहां खतम होती है उसके आगे जो हम लोग देते तो end laps हमारे उसको हम लोग at least 150 mm देनी चाहिए यहने 15 cent का end lap देना चाहिए और lapping में हम लोग को अच्छे से melt करके lapping में अच्छे से उसको पेस्ट करना चाहिए जैसा अभी आप लोग देख सकते हैं यहां पर अभी हमारा मेंबरें फिक्स वाय कंप्लीट नहीं हुआ लेकिन जो को फिक्स होगा प्रोपर यह जब मुव नहीं करना चाहिए ऐसे चीज और यह जोइंट्स देखिए आप जोइंट्स जहां लैपिंग में बुल रहा था आपको फिफ्टीन सेंटी और यह पाइप स्के अरॉंड भी अच्छी बॉंडिंग होने चाहिए यहां पर अभी लो कारव occupied Vamos लो च्ग करता था है है वैसा होता है और membrane depend करता है हम लोग कितनाume प्रोवाइट किये हैं कितने layer प्रोवाइट करें और हम लोग अगर foundation वगरहां में यूज करें तो वहां पर हम लोग membrane भी करेंगे साथ में protection board भी आता है वह भी लगाँगे membrane हमारा अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए ताकि मैं आपके लिए और भी वीडियो लेकर आ सकते थैंक यू